हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ रेखा और रेखा द indian mom में आप सभी का स्वागत है। कैसे हैं आप सब? आई होप बिल्कुल अच्छे। फ्रेंड्स, आज हम आपके लेके आए हैं ड्राई फ्रूट्स रोल। बनाने में बहुत ही आसान है और सभी को बहुत पसंद आने वाली रेसिपी है। सबसे बड़ी बात तो ये है कि हम इसको शुगर फ्री बनाएँगे, इसके लिए हमें चीनी या गुड़ की ज़रूरत नहीं है। तो आइए फ्रेंड्स, ड्राई फ्रूट रोल्स बनाना स्टार्ट करते हैं। ड्राई फ्रूट रोल बनाने के लिए हमने यहाँ पे लिए हैं आधा कप बादाम। सबसे पहले हम बादाम को कट कर लेंगे। बादाम को हमने कट कर लिया है। ड्राई फ्रूट्स की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। बादाम को हम कटोरी में निकाल लेंगे। कट किए हुए बादाम को साइड में रख देंगे। अब हमने लिए हैं काजू। काजू भी हमने आधा कप लिए हैं। अब हम काजू को कट कर लेंगे। देखिए, काजू को भी हमने कट कर लिया है। काजू को बादाम के साथ ही मिक्स कर देंगे। काजू और बादाम को हमने कट कर लिया है। अब हमने ली है दो चम्मच के आसपास पिस्ता। पिस्ता को भी हमें इसी तरह से कट कर लेना है। आप अपनी पसंद के ड्राई फ्रूट्स भी ले सकते हैं। पिस्ता को भी हमने कट कर लिया है। पिस्ता को भी हम काजू बादाम के साथ में रख देंगे। अब हमने लिए हैं दो चम्मच के आसपास अखरोट। अखरोट को भी हमें इसी तरह से कट कर लेना है। अखरोट को भी हमने कट कर लिया है। देखिए, लगभग एक कटोरी के आसपास हमारे पास कटे हुए ड्राई फ्रूट्स हो गए हैं। कटे हुए ड्राई फ्रूट्स को साइड में रख देंगे। अब हमने ली है किशमिश। लगभग दो चम्मच के आसपास किशमिश है। आप चाहें तो किशमिश को भी छोटे छोटे पीसेस में कट कर सकते हैं। हमने लिया है एक पैन और पैन में हम डाल देंगे एक चम्मच घी। अब हम डाल देंगे कट किए हुए ड्राई फ्रूट्स और मीडियम लो फ्लेम पर ड्राई फ्रूट्स को अच्छी तरह से भून लेंगे। ड्राई फ्रूट्स का कलर हमें चेंज नहीं करना है, बिल्कुल हल्का सा ही भूनना है। लगभग एक मिनट हो गया है। एक मिनट के आसपास हमने ड्राई फ्रूट्स को भून लिया है। देखिए कलर भी चेंज नहीं हुआ है और इनमें क्रंच बहुत अच्छे से आ गया है। आइए गैस के फ्लेम को बंद कर देते हैं और ड्राई फ्रूट्स को हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं। सभी ड्राई फ्रूट्स को हम प्लेट में निकाल देंगे। पैन गरम है, वापस से हम एक चम्मच घी डाल देंगे और घी को अच्छी तरह से मेल्ट कर लेंगे। हमने जो किशमिश ली थी इनको पैन में डाल देंगे।
अब हमने ली है ब्लैक किशमिश और कट किया हुआ अंजीर। गैस के फ्लेम को हमने ऑन कर लिया है। सभी चीज़ों को अच्छी तरह से घी में मिक्स कर लेंगे। लगभग एक मिनट के लिए हम इनको इसी तरह से भून लेंगे। गैस के फ्लेम को हाई नहीं करना है, गैस के फ्लेम को लो ही रखना है। देखिए, सभी चीज़ें बहुत अच्छी तरह से सॉफ्ट हो गई हैं। जो हमने ब्लैक किशमिश ली थी, ये भी सॉफ्ट होने लग गई हैं। गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे और सभी चीज़ों को ठंडा होने देंगे। अब हमने लिए हैं लगभग 400 ग्राम के आसपास खजूर। खजूर में बीज होते हैं, हमें सभी में से बीज निकाल देना है और बीज बहुत ही आसानी से निकल जाते हैं, बहुत सॉफ्ट वाले खजूर हैं। ड्राई फ्रूट्स रोल बहुत ही हेल्दी होते हैं, बहुत ही टेस्टी होते हैं। एक बार आप रेसिपी को ज़रूर ट्राई करके देखें। अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि हमारे लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन आपके पास जल्दी से जल्दी पहुँच सकें। देखिए, सभी खजूर के अंदर से हमने फटाफट से बीज निकाल लिए हैं। ज़्यादा टाइम भी नहीं लगा और ये रेसिपी बहुत ही अच्छे से बन के तैयार होती है। सबसे बड़ी बात तो ये है कि आप इसको एक महीने तक स्टोर भी कर सकते हैं। अब हमने लिया है एक ग्राइंडिंग जार, इसमें हम खजूर को डाल देंगे। सभी खजूर को हमने जार में डाल दिया है, लिड लगा देंगे और अच्छी तरह से पेस्ट तैयार कर लेंगे। यहाँ पे दूध, पानी कुछ भी नहीं डालना है, खजूर को वैसे ही पीसना है। अगर एक साथ में सारा नहीं पिसता है तो आप थोड़ा-थोड़ा करके भी पीस सकते हैं। देखिए, खजूर को हमने ग्राइंड कर लिया है। थोड़ा मुश्किल से ग्राइंड होता है पर हो जाता है। देखिए, बहुत अच्छे से हो चुका है। जार को साइड में रख देते हैं। देखिए, सभी ड्राई फ्रूट्स ठंडे हो चुके हैं। हमने यहाँ पे जो ब्लैक वाली किशमिश ली है, यानी कि जो रशियन किशमिश ली है, इसमें बीज होते हैं। इसको हम फटाफट फटाफट निकाल देते हैं। ये हमने पहले इसीलिए भून के रखी थी ताकि ये सॉफ्ट हो जाएंगी और फटाफट से इनमें से बीज निकल जाएंगे। सभी ब्लैक किशमिश में से हमने बीज निकाल लिए हैं। आइए फटाफट से हम dry fruit roll बनाना स्टार्ट करते हैं। पैन को हमने वापस से गैस पर रख दिया है। गैस के फ्लेम को हमने ऑन कर दिया है। अब तैयार किए हुए Dates को हम पैन में डाल देंगे। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही अच्छी बनने वाली मिठाई है। बहुत ही महंगी मिठाइयों में से एक है। इसको आप बहुत ही आसानी से घर पे बहुत कम खर्चे में तैयार कर सकते हैं। Dates को सॉफ्ट होने तक हम पका लेंगे, यानी कि जब तक खजूर सॉफ्ट नहीं हो जाता है, किशमिश और अंजीर इसके साथ मिक्स नहीं हो जाते हैं, तब तक हमें लो फ्लेम पर खजूर को अच्छे से पका लेना है। देखिए, खजूर, किशमिश और अंजीर सभी चीज़ें बहुत अच्छे से मिक्स हो गई हैं और एक सी हो गई हैं बिल्कुल। अब हम तैयार किए हुए ड्राई फ्रूट्स डाल देंगे। ड्राई फ्रूट्स को खजूर के साथ बहुत अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे।
आप देख सकते हैं ड्राई फ्रूट्स मिक्स होने के बाद में सभी चीज़ों ने पैन छोड़ना स्टार्ट कर दिया है, यानी कि जो हमारा रोल का मटेरियल है वो बिल्कुल रेडी हो चुका है। देखिए कितना बढ़िया लग रहा है। आइए अब हम फटाफट से रोल बनाना स्टार्ट करते हैं। थोड़ा सा हम इसको ठंडा हो जाने देंगे, इसलिए हम इसको पैन में इस तरह से फैला देते हैं। पाँच मिनट के लिए ठंडा होने देंगे, गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे। आइए सभी चीज़ों को हाथ से हल्का हल्का मिक्स कर लेते हैं। हल्का गर्म रह गया है, काफ़ी हद तक ठंडा हो गया है। एकदम ठंडा होने पर अगर आप रोल तैयार करेंगे तो हाथों में चिपकेगा, इसलिए हल्का गर्म जब रह जाए तब आप रोल तैयार करें। आप चाहें तो छोटे-छोटे लड्डू भी तैयार कर सकते हैं। ड्राई फ्रूट्स लड्डू जो मार्केट में आते हैं बिल्कुल वैसे ही लड्डू बनके तैयार हो जाएंगे। ड्राई फ्रूट लड्डू की रेसिपी हमने आपके साथ पहले शेयर की हुई है। आज हमने बनाया है dry fruit roll. देखिए कितना आसानी से रोल बनके रेडी हो गया है। अगर आप रोल पसंद करते हैं तो रोल बना लीजिए, वरना आप लड्डू भी बना सकते हैं। अब हमने लिए हैं खसखस के बीज, यानी कि पोस्त के दाने। ये भी माइंड के लिए बहुत ही अच्छे होते हैं, खाने भी चाहिए। आप जिस रूप में खाएं उस रूप में इनको खाने चाहिए। देखिए हमने इसको ऊपर से गार्निशिंग के लिए लगा दिया है। देखिए कितना बढ़िया मार्केट से भी अच्छा super tasty dry fruit roll बन के रेडी हुआ है। अब आप चाहें तो इसको फॉइल में लपेट के ठंडा होने के लिए रख दें, या आप इसको ऐसे भी रख सकते हैं। आप चाहें तो एक घंटे के लिए फ्रिज में भी रख सकते हैं। अभी सर्दियों का मौसम है इसलिए हम इसको बाहर भी रख सकते हैं। जैसा आपको अच्छा लगे उस हिसाब से आप रोल तैयार कर सकते हैं। देखिए दोनों रोल बना के हमने रेडी कर लिए हैं। अब हमने फॉइल ली है, फॉइल के अंदर हम तैयार किए हुए dry fruit roll को रख देंगे और सब तरफ से कवर कर देंगे और एकदम अच्छे से टाइट करके कवर कर देंगे। अब हम रोल को आधे से एक घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे। एक घंटा कंप्लीट हो गया है, हमने ड्राई फ्रूट्स रोल को फ्रिज में से निकाल लिया है। आइए खोल के चेक कर लेते हैं। देखिए कितना बढ़िया, कितना सुंदर रोल बन के तैयार हुआ है। आइए पीसेस कट कर लेते हैं। देखिए कितना सुंदर पीस निकल के तैयार हुआ है। इसी तरह से सारे पीसेस कट कर लेंगे। देखिए कितने बढ़िया से पीस बन के तैयार हुए हैं। आइए सर्व कर देते हैं। देखिए कितना सुंदर dry fruit roll बन के रेडी हुआ है। हमने पीसेस भी कट कर दिए हैं, सर्व भी कर दिया है। Dry fruit roll को फ्रिज में रखने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि मौसम में बहुत ठंडक है, तो इसलिए हम एयर टाइट कंटेनर में पैक करके इनको लंबे समय के लिए रख सकते हैं। तो फ्रेंड्स रेसिपी को ट्राई करें, टेस्ट करें और अपने कमेंट्स हमसे शेयर करें। Thank you, thank you so much. Have a nice day.